हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज है चार जनवरी और आज हम आपके लिए लेके आए हैं चार जनवरी से जुड़ी कुछ Current Affairs। तो यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक भी करें और हमें कमेंट करके भी बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन अपना, in which state did CM Pushkar Singh Dhami launch the free mobile tablet scheme for class tenth and twelfth student of state government schools? मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस राज्य में राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा दस व बारह के छात्रों के लिए मुफ्त मोबाइल टैबलेट योजना शुरू की है? तो ऑप्शन ए है उत्तराखंड, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है पंजाब, ऑप्शन डी है राजस्थान। तो हाल ही में जो उत्तराखंड राज्य के सीएम हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने कक्षा दस और बारह में जो पचासी परसेंट से ऊपर छात्र हैं उनको मुफ्त में मोबाइल टैबलेट देने की घोषणा की है। जबकि बिहार और पंजाब सरकार ने जो स्कीम है वो पंजाब में है नाइन टू ट्वेल्व जो क्लास के स्टूडेंट हैं उनको साइकिल फ्री में, और राजस्थान गवर्नमेंट का free scooty for tenth and twelfth class. Second question है अपना, who launched Padhe Bharat a hundred day reading campaign? सौ दिवसीय पठन अभियान पढ़े भारत का शुभारंभ किसने किया है? तो ऑप्शन ए है अपना स्मृति ईरानी, ऑप्शन बी है धर्मेंद्र प्रधान, ऑप्शन सी रमेश पोखरियाल और ऑप्शन डी प्रकाश जावड़ेकर। तो हाल ही में धर्मेंद्र प्रधान हैं जो भारत के एजुकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने पढ़े भारत अभियान का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट है अपना, which country opened a embassy at Nicaragua after the nation broke ties with Taiwan? राष्ट्र के ताइवान से संबंध तोड़ने के बाद किस देश ने निकारागुआ में एक दूतावास खोला है? तो ऑप्शन ए है ईरान, ऑप्शन बी है Fiji, option C Belgium, option D China. तो हाल ही में चाइना ने अपना नया दूतावास खोला है। नेक्स्ट अपना है fourth question, which country's PM inaugurated the Pokhara regional international airport? किस देश के प्रधानमंत्री ने पोखरा क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है Nepal, option C Germany, option D Malaysia. तो इसका आंसर है बी नेपाल। हाल ही में नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड ने इस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना fifth, which bank launched Utkarsh 2.0 for the period 2023 और 2025? 2023 से 25 की अवधि के लिए किस वर्ष ने उत्कर्ष 2.0 जो योजना है वो लॉन्च की है? तो option A ICICI, option B RBI, option C SBI, option D PNB. तो हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह उत्कृष्ट 2.0 स्कीम लॉन्च की है। इस योजना के अंतर्गत, इसके अंतर्गत जो भारतीय मुद्रा है उसको विदेशों के अपेक्षा मजबूत करने के लिए यह योजना लॉन्च की थी। इससे पहले जो इसका पहला जो चरण था वो 2019 से 2022 के बीच था। नेक्स्ट है अपना sixth, what is the target of number of Ayushman Bharat health and wellness centres under the Ayushman Bharat? Ayushman Bharat के तहत आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों की संख्या का लक्ष्य क्या है? तो ऑप्शन ए है 1 लाख, ऑप्शन बी 1.5 लाख, ऑप्शन सी 2.5 लाख, ऑप्शन डी 5 लाख। तो जो पीएम मोदी ने जो आयुष्मान भारत योजना लॉन्च की थी उसका लक्ष्य अभी 1.5 लाख कर दिया गया है। नेक्स्ट अपना है seventh, according to which country was Ukraine drop drone production targeted at in a new year attack? किस देश के अनुसार नए साल के हमले में यूक्रेन के ड्रोन उत्पादन को लक्षित किया गया है, किया गया था? Option A Russia, option B Germany, option C Iraq, option D Bhutan. तो हाल ही में जो रसिया है उस देश के अनुसार नए साल में हमले के दौरान यूक्रेन का जो ड्रोन उत्पादन है उसको टारगेट किया गया है। नेक्स्ट अपना है eighth question, India and which country exchange list of civilian prisoner and fisherman in their custody? Bharat और किस देश ने अपनी हिरासत में नागरिक कैदियों और मछुआरों की सूची का आदान प्रदान किया है? तो ऑप्शन ए है France, option B Philippines, option C Italy, option D Pakistan. तो जो भारत का पड़ोसी देश है पाकिस्तान, उन्होंने जो अपने मछुआरे और जो नागरिक कैदी हैं जो इंडिया में कैद हैं उनके लिए, और जो इंडिया के पाकिस्तान में हैं, इन दोनों ने अपनी अपनी लिस्ट जारी की है।
ताकि उनकी रिहाई हो सके। नेक्स्ट अपना है ninth, to which country did India supply five lakhs Covid vaccine doses. Bharat ने किस देश को कोविड वैक्सीन की पाँच लाख खुराक की आपूर्ति की है? तो ऑप्शन ए है Algeria, option B Argentina, option C Afghanistan, option D Azerbaijan. तो इसका आंसर है अफगानिस्तान। हाल ही में अफगानिस्तान को भारत ने पाँच लाख कोविड वैक्सीन की सप्लाई दी है। नेक्स्ट अपना है which state has launch the initiative Didir Suraksha Kavach and Didir Doot. किस राज्य ने दीदीर सुरक्षा कवच और दीदीर दूत योजना की पहल शुरू की है? तो ऑप्शन ए है Assam, option B Odisha, option C Nagaland, option D West Bengal. तो वेस्ट बंगाल की जो मुख्यमंत्री है श्रीमती ममता बनर्जी, उन्होंने यह दोनों योजनाएं लॉन्च की है। संघाई महोत्सव किस राज्य में मनाया जा रहा है? तो ऑप्शन ए है Assam, option B Manipur, option C Mizoram, option D Goa. तो जो संघाई महोत्सव है मणिपुर में हर साल 21 से 30 नवंबर के बीच मनाया जाता है। नेक्स्ट अपना है जो बुलेट्स पॉइंट है, चार जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ आज ही के दिन जो इंडिया का पहला डीजल इंजन है उसको निकाला गया था। नेक्स्ट है आज ही के दिन अट्ठारह सौ इक्यासी में जो भारत का केसरी न्यूज़पेपर है उसका प्रकाशन स्टार्ट हुआ था। चार जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को नई दिल्ली में जो अपराध विज्ञान और फोरेंसिक विज्ञान संस्थान का उद्घाटन किया गया था। और आज के दिन चार जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को जो आर डी बर्मन, जो भारत के फेमस गीतकार और संगीतकार थे, उनका निधन हुआ था। तो दोस्तों ये थे आज के लिए कुछ Current Affairs. कैसा लगा आपको हमारा वीडियो हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो thanks for watching, stay tune.